अस्सलाम वालेकुम, गुड आफ्टरनून। आप सबका मेरे चैनल पे वापस से स्वागत है। कल मैंने अपने चैनल पे एक शॉर्ट्स डाला था जिसमें मैंने आपको बताया था कि फेडरल रिजर्व को वापस से क्या कंफ्यूजन हो सकता है, बिकॉज सीपीआई, पीपीआई दोनों बढ़ के ऑफिशियली आ चुकी है। ऑफिशियली आप ये कह सकते हो कि महंगाई वापस से बढ़ना शुरू हो चुका है। 2020-22 में जो इन्फ्लेशन बढ़ा था उससे फेडरल रिजर्व की जो एक क्रेडिबिलिटी है उस पर काफ़ी बड़ा हिट आया था, बिकॉज जब इन्फ्लेशन बढ़ना शुरू हुई थी तो फेड ने ये बोला था कि ये ट्रांजिटरी इन्फ्लेशन है, जो लॉकडाउन्स हुए थे उसकी वजह से सप्लाई चेन्स में काफ़ी बॉटलनेक्स हैं जिसकी वजह से इन्फ्लेशन बढ़ रही है, और जब तक 8-9% तक इन्फ्लेशन नहीं चली गई तब तक फेडरल रिजर्व एक्शन में नहीं आया। तो वो जो एक क्रेडिबिलिटी हिट था, आई एम वेरी श्योर कि अब फेडरल रिजर्व को याद रहेगा, बिकॉज ऐसा ना हो कि रेट कट शुरू कर दें और वापस से इन्फ्लेशन बढ़ जाए। बिकॉज सीपीआई और पीपीआई दोनों बढ़ी है तो इसका मतलब ऑफिशियली इन्फ्लेशन इज बैक। अब ये वाला हफ्ता फेडरल रिजर्व का जो है मीटिंग का है, ये तो 99% क्लियर है कि फेडरल रिजर्व रेट कट नहीं करेगा मार्च में। In fact there are very good chances कि मई के अंदर भी कोई रेट कट ना हो। अब रेट कट की सारी उम्मीदें जून के अंदर हैं। जैसे जैसे रेट कट डिले होता जाएगा वैसे वैसे गोल्ड पे ज़्यादा प्रेशर आता जाएगा। इनफैक्ट अगर आप एब्सोल्यूट टर्म में देखो तो 2195 तक गोल्ड चला गया था, उसके बाद 2155-56 की क्लोजिंग हुई है, तो एब्सोल्यूट टर्म में चालीस डॉलर क्रैक होके गोल्ड प्राइसेस बंद हुए हैं। ऑलरेडी गोल्ड प्राइसेस को लग रहा है कि रेट कट डिले हो सकते हैं और इन्फ्लेशन वापस से आ सकती है। अगर आपको दिसंबर सितंबर का फेडरल रिजर्व का चेयरमैन का स्टेटमेंट याद हो तो उन्होंने एक हिंट दिया था कि we are on path to cut interest rate in 2024 but we will not hesitate to hike the interest rate if inflation persist. इसका मतलब कि इवन दो 2024 में रेट कट होने वाले हैं, लेकिन अगर इन्फ्लेशन वापस से बढ़ी तो they will not hesitate rate hike करने के लिए वापस से। तो अगेन फेडरल रिजर्व ने एक ऑप्शन खुला तो रखा है कि वापस से रेट हाइक कर सकते हैं, बट क्या वो इतना बोल्ड स्टेप लेते हैं that we will have to see. अब ये वाला हफ्ता बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। इंटरेस्ट रेट कट तो नहीं होगा but at least federal reserve के चेयरमैन का एक टेक पता चलेगा जो इन्फ्लेशन वापस से बढ़ रही है उसके बारे में उनका क्या कहना है। बाकी चार्ट्स पे चलते हैं और देखते हैं क्या एक्शन हो सकता है। बाकी कुछ भी रहेगा तो मैं आपको Market Commentary में बता ही दूंगा। Market Commentary और पेड सिग्नल्स की जानकारी सारी डिस्क्रिप्शन में दे रखी है मैंने, आप चेक कर सकते हैं। चैनल पे नए आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ब्रेकिंग न्यूज़ का अपडेट टेलीग्राम और Twitter पे आता है, उनका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है। चार्ट्स पे चलते हैं, देखते हैं क्या एक्शन हो सकता है।
तो ये आ गए हम डेली चार्ट पे। जिस तरीके से गोल्ड प्राइसेस ने क्लोजिंग दी है that is very good closing I would say. अब अगर ये दो हज़ार अस्सी, दो हज़ार एक सौ बहत्तर अगर आपको याद हो तो मैंने वीकली एनालिसिस में एक दो हज़ार बहत्तर पचहत्तर के आसपास की क्लोजिंग का जिक्र किया था। इनफैक्ट Market Commentary में भी मैंने बताया था कि दो हज़ार बहत्तर पचहत्तर के ऊपर की क्लोजिंग थोड़ी सी पॉजिटिव है। गोल्ड ने एक दो बार क्लोजिंग दी लेकिन उसके बाद ज़्यादा कुछ हुआ नहीं गोल्ड प्राइसेस के अंदर, और अभी दो हज़ार एक सौ पचपन छप्पन के आसपास की क्लोजिंग हुई है। आपकी क्लोजिंग थोड़ी ऊपर नीचे वो दिखा सकता है, बट यह है कि दो हज़ार एक सौ पचपन के आसपास की क्लोजिंग हुई है। एक रिवर्सल, काफ़ी लोग मुझसे पूछ रहे थे कि क्या गोल्ड रिवर्स होने चाह रहा है, क्या गोल्ड रिवर्स हो सकता है। गोल्ड रिवर्सल हो सकता है, ऑब्वियसली हो सकता है, बट उसके लिए फेडरल रिजर्व लगेगा उसको। अगर फेड कह दे वेडनेसडे को कि हम हो सकता है इंटरेस्ट रेट बढ़ा दें बिकॉज इन्फ्लेशन वापस आ रही है, तो ऑफकोर्स गोल्ड क्रैश हो सकता है और इक्कीस सौ और दो हज़ार पचास की तरफ भी जा सकता है। बट अगेन सारा का सारा दारोमदार फेडरल रिजर्व के ऊपर है अब, बिकॉज इन्फ्लेशन के आंकड़ों ने तो अपना काम कर दिया। अगर आप ये देखोगे तो मंडे ही हाई बना था दो हज़ार एक सौ नवासी का, फ्राइडे इक्कीस सौ पचानवे का बना था, बट इक्कीस सौ पचानवे से आप देखोगे तो दो हज़ार एक सौ पचपन, चालीस डॉलर के आसपास नीचे बंद हुआ है। और अगर मंडे की ओपनिंग से भी देखोगे तो भी पच्चीस डॉलर नीचे बंद हुआ है। अभी और इसको नीचे बंद होना चाहिए था, I would I was expecting कि और नीचे बंद हो, but thanks to silver, silver के अंदर आप स्ट्रेंथ देख सकते हो कि मंडे ओपन हुई थी ये चौबीस तीस पे और पच्चीस डॉलर से भी ऊपर जाके बंद हुई है, जबकि गोल्ड प्राइसेस मंडे ओपन हुए थे इक्कीस सौ सेवेंटी नाइन, इक्कीस सौ उन्यासी पे और इक्कीस सौ पचपन के आसपास बंद हुए हैं। तो इससे आपको पता चल रहा होगा कि गोल्ड के अंदर कितना ज़्यादा वीकनेस था। सिल्वर अगर थोड़ा सा भी स्टेबल रहता तो गो, एक गोल्ड को हम इक्कीस सौ डॉलर भी देख सकते थे, इतना ज़्यादा गोल्ड के अंदर प्रेशर था। थैंक्स टू dollar index भाई साहब, dollar index भाई साहब ने बहुत अच्छा काम किया। dollar index पे एक बात ध्यान रखिएगा, गोल्ड से पहले dollar index की मैं आप बात करना चाहूँगा। एक सौ चार पंद्रह के आसपास ये जो एक जोन है एक सौ चार दस पंद्रह के आसपास, इसके ऊपर की अगर गोल्ड के अंदर dollar index के अंदर क्लोजिंग होती है तो फिर एक सौ छः सात की तरफ जा सकता है और उससे गोल्ड के अंदर प्रेशर आ सकता है। इस क्लोजिंग का ध्यान रखिएगा, एक सौ चार दस पंद्रह के ऊपर की क्लोजिंग होती है तो फिर गोल्ड के अंदर प्रेशर और ज़्यादा बढ़ सकता है। अब इक्कीस सौ पचपन के आसपास की क्लोजिंग हुई है। आगे बढ़ने से पहले देख लेते हैं कौन-कौन से मेजर डेटा हैं अगले हफ्ते।
मंडे को चाइना का इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन है, उसके बाद चाइना का अनएम्प्लॉयमेंट रेट है, यूरोप के फाइनल कोर सीपीआई आंकड़े हैं, इस पे नज़र रखिएगा। येलो में इन्होंने दिया है, इसका मतलब कम सिग्निफिकेंट है, बट दीज आर कम अच्छे सिग्निफिकेंस है इनका, अब इन्होंने येलो में दिया है, इनकी मर्जी। जापान की मॉनेटरी पॉलिसी है, जापान की मॉनेटरी पॉलिसी इंपॉर्टेंट रहेगी बिकॉज लास्ट टाइम जापान के गवर्नर ने बताया था कि हो सकता है हम इंटरेस्ट रेट थोड़ा बढ़ा दें बिकॉज काफ़ी टाइम से इन्फ्लेशन, अ, बढ़ रही है और उसके लिए हमें इंटरेस्ट रेट बढ़ाने पड़ेंगे। इस पे नज़र रखिएगा। फाइनली यही एक ऐसा वर्ल्ड में बैंक है जिसने इंटरेस्ट रेट नहीं बढ़ाए थे पूरे 2020 से 24 के बीच, अभी भी इनके इंटरेस्ट रेट माइनस में है। तो अगर इनका इंटरेस्ट रेट बढ़ता है तो एक प्रॉब्लम शुरू हो सकता है। कनाडा के सीपीआई आंकड़े हैं, लास्ट टाइम कनाडा के सीपीआई आंकड़ों से दो, दो हफ्ते लास्ट मंथ में काफ़ी एक्शन आया था गोल्ड प्राइसेस के अंदर, तो ध्यान रखिएगा। बिल्डिंग परमिट्स हैं यूएस के। वेडनेसडे आएगा मेन एक्शन, जब आएंगे ब्रिटेन के सीपीआई आंकड़े और फेडरल रिजर्व के आंकड़े जो बताएंगे कि इंटरेस्ट रेट नहीं हो रहा है, अ, कट नहीं हो रहा है, बट स्टेटमेंट से फ़र्क पड़ेगा। स्टेटमेंट शुरू होगा 12 बजे रात को, प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू होगी, तो देखिएगा उसका कुछ भी कुछ भी सिग्निफिकेंट रहेगा तो मैं अगले वीडियो में आपको, मतलब वेडनेसडे आएगा रात को तो थर्सडे मॉर्निंग के वीडियो में आपको बता ही दूंगा। तो मेक श्योर आपने चैनल सब्सक्राइब करके रखा है। उसके बाद थर्सडे है यूरोप के मैन्युफैक्चरिंग आंकड़े, जर्मनी के मैन्युफैक्चरिंग आंकड़े, सर्विसेज आंकड़े, ब्रिटेन के भी हैं, ब्रिटेन की मॉनेटरी पॉलिसी है, यूरोप, यूरोपियन बैंक हो गया या फिर ये ब्रिटेन वाले बैंक हो गए। हमेशा आप ध्यान रखोगे कि हमेशा 95% ऐसा होता है कि फेडरल रिजर्व के स्टेटमेंट के बाद ही इनके स्टेटमेंट आते हैं। अनएम्प्लॉयमेंट क्लेम्स है यूएस के 6 बजे, मैन्युफैक्चरिंग और सर्विसेज नंबर्स हैं यूएस के 7:30 बजे, एग्जिस्टिंग होम सेल्स आंकड़े हैं। उसके बाद फ्राइडे को रिटेल सेल्स है ब्रिटेन के और फेडरल रिजर्व चेयरमैन की स्पीच भी है शाम को 6:30 बजे, तो ध्यान रखिएगा। चार्ट पे आ जाते हैं तो 2155 के आसपास की क्लोजिंग हुई है। 2155 की क्लोजिंग का मतलब ये नहीं है कि गोल्ड पॉजिटिव जोन में नहीं है, हमारे सेटअप के हिसाब से अभी भी गोल्ड पॉजिटिव जोन में ही है और बहुत ज़ोर से है। कितना ज़ोर से है आपको अभी सपोर्ट दिखेगा तो पता चल जाएगा। सपोर्ट है गोल्ड का भाई साहब दो हज़ार अस्सी डॉलर का। रेजिस्टेंस है बाईस सौ दस का। ट्रेंड अभी भी पॉजिटिव बना हुआ है, बट ये ध्यान रखिएगा फेड वीक है, मार्केट में कुछ भी हो सकता है। तो कुछ भी पोजीशन ले रहे हैं तो प्लीज़ स्टॉप लॉस लगाएंगे तो आपके अकाउंट की सेहत के लिए अच्छा है। चांदी पे आ जाते हैं, पच्चीस डॉलर सोलह सेंट के आसपास की क्लोजिंग दी है चांदी में। एक छोटा सा रेजिस्टेंस चांदी में ये है। लास्ट टाइम यहाँ पे जो है एक वो हुआ था, स्पाइक आके नीचे चला गया था पच्चीस नब्बे से तकरीबन इक्कीस नब्बे, यानी चार डॉलर का क्रैक आया था। थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, पच्चीस नब्बे छब्बीस डॉलर का रेजिस्टेंस तो है ही। सपोर्ट सिल्वर का भाई साहब है, सपोर्ट बहुत नीचे है, लिख के ही बता देता हूँ। सपोर्ट है तेईस तीस का, रेजिस्टेंस है छब्बीस डॉलर का। ट्रेंड पॉजिटिव है तो ख्याल रखिएगा, बाकी कुछ भी रहेगा Market Commentary में आ ही जाएगा। इक्यासी डॉलर के आसपास क्रूड ऑयल की क्लोजिंग हुई है। अभी भी क्रूड ऑयल बहुत ही सुस्त सुस्त चल रहा है। I was expecting more from crude oil, but जिस तरीके से एक तेज़ी आनी चाहिए छियासी, अठ, छिहत्तर, अठहत्तर डॉलर के बाद, उस तरीके से आई नहीं है। इनफैक्ट थोड़ा सा स्लगिश सा हो गया है, ऐसा लग रहा है बेस बनाने की कोशिश कर रहा है। अब अगर इसका बेस बन गया तो फिर नब्बे और सौ डॉलर ही दिखेगा आपको। अब देखते हैं कि यहाँ से वापस से पचहत्तर डॉलर की तरफ जाके वीकनेस में जाता है या फिर सौ डॉलर जाता है। That we will have to see, but technically अभी भी पॉजिटिव जोन में है। और कब तक पॉजिटिव जोन में है भाई साहब? जब तक ये पचहत्तर डॉलर के नीचे क्लोजिंग नहीं देता है। तो that is the support of पचहत्तर डॉलर। रेजिस्टेंस है इसका छियासी डॉलर बीस सेंट का। ट्रेंड इसका पॉजिटिव है, तीनों कमोडिटीज़ पॉजिटिव जोन में ही है, बट ध्यान रखिएगा these are positional trend daily chart पे। इंट्राडे ट्रेंड अलग होता है, उसके लिए आप मेरा मंडे टू फ्राइडे वीडियो देख सकते हो अगर आपने चैनल सब्सक्राइब करके रखा है। पेड सिग्नल्स और Market Commentary की जानकारी वेबसाइट पे है और लिंक डिस्क्रिप्शन में है। मेरी टीम का व्हाट्सएप नंबर भी डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। वीडियो आपको यूज़फुल लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।